Hi everyone, welcome to my channel cooking journey. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ pav bhaji की ये टेस्टी सी रेसिपी, क्योंकि बच्चे हों या बड़े सभी को pav bhaji बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो आज हमने इसे बना कर के तैयार किया एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में, बट बहुत ही आसान तरीके से, जो कि सभी को पसंद आने वाली है। एंड क्योंकि हमने घर में बनाई है तो ये प्रॉपर हाइजीनिक भी है। तो आज मैं आपके साथ इसकी आसान सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ एंड आई होप आप सबको ये रेसिपी पसंद आएगी। वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आज पहली बार आप मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं, then please do subscribe my channel. And अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो please hit the like button and family and friends के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Pav bhaji बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर कुछ वेजिटेबल्स, जिसमें कि मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। इन्हें धोकर मैंने अच्छे से वॉश करके और कट कर लिया है। और साथ में लिया मैंने गाजर दो, जिनको कि मैंने रफली कट कर लिया है। एक चुकंदर है, इसे भी रफली कट किया है। फूल गोभी है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं और कुछ मटर हैं। तो इन सबको मैंने ऐसे ही रफली चॉप कर लिया है। अब हमें करना क्या है, एक प्रेशर कुकर लेना है और इन सब सब्जियों को अच्छी तरह से वॉश करने के बाद में प्रेशर कुकर में हमें डाल देना है। अभी हमें यहाँ पर कुछ भी तड़का वगैरह, ऑयल कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ नॉर्मली हमने ये सारी सब्जियाँ ली हैं। एंड सब्जियों में आप अपनी पसंद की और सब्जियाँ भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पर टमाटर को ज़रूर ऐड कीजिएगा क्योंकि टमाटर का जो टेस्ट है ना, इस तरह से बॉईल करने के बाद में बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और साथ में मैं ऐड कर रही हूँ इसमें आधा छोटा चम्मच नमक और इसी टाइम मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच pav bhaji मसाला। इस टाइम pav bhaji मसाला ऐड करने से वो फ्लेवर जो है सारी सब्जियों में अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है। और थोड़ा सा मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है और साथ ही मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, जिससे कि हमारी सब्जी को बॉईल होने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो एक चमचा लाइक मैंने पानी इसमें ऐड कर लिया है। अब इन सभी सब्जियों को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे और हम इसे प्रेशर कुक करेंगे लगभग तीन से चार विसल आने तक। तो देखिए तीन से चार विसल आ चुकी हैं, प्रेशर अपने आप रिलीज़ हो गया है। तो ओपन करते हैं और सब्जियां हमारी बहुत अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं चुकंदर डालने की वजह से सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। अब हम लेंगे एक मैशर और इस तरह से इन सभी सब्जियों को हम मैश कर देंगे अच्छी तरह से। और सब्जियों को मैश करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि ये जब थोड़ी गर्म होती है ना, आपको तभी मैश कर लेना है, क्योंकि अगर आप ठंडी करके सब्जी को मैश करेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी एंड टाइम ज़्यादा लगेगा। अब तैयारी कर लेते हैं हम तड़का बनाने की। तो मैंने अदरक और लहसुन लिया है, जिसको कि मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च ली है, फाइनली इसको भी मैंने चॉप कर लिया है। एक प्याज ली है, कुछ हरी मिर्च ली है और दो टमाटर लिए हैं। तो दोस्तों टमाटर को हमने बॉईल करते वक्त भी यूज़ किया था एंड हम इन्हें फ्राई करते वक्त भी यूज़ करेंगे।
अब कढ़ाई को मैंने गैस पर रख लिया है और इसमें ऐड कर लिया ढेर सारा बटर और साथ ही साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल, जिससे कि हमारा बटर जो है वो जलेगा नहीं। हाई फ्लेम रखना है आपको यहाँ पर गैस का, आपको लो फ्लेम पर ये काम नहीं करना है। तड़का हमें हमेशा इसका हाई फ्लेम पर ही तैयार करना है। तो थोड़ी सी हमारी प्याज जैसे ही सौते हो जाएगी वैसे ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी शिमला मिर्च और हरी मिर्च भी जो हमने काट करके तैयार करके रखी थी। अब इन सब्जियों को हमें पकाना नहीं है, मतलब इन्हें हमें लूज़ नहीं करना है, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं करना है। तो हम इनका क्रंचीनेस बरकरार रखना चाहते हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर गैस का फ्लेम हाई रखा है। साथ ही अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी अदरक और लहसुन का पेस्ट भी जो मैंने तैयार करके रखा हुआ था, और हम अच्छे से इसे फ्राई कर लेंगे। साथ साथ मैंने इसमें ऐड कर दिया है आधा चम्मच नमक, तो ध्यान रखिएगा नमक हमने बॉईल करते वक्त भी ऐड किया था। एक चौथाई चम्मच मैं हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, एक छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है और यहाँ पर मैं दो चम्मच ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर। धनिया की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा ही रखनी है। एक चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ किचन किंग मसाला और साथ ही ऐड कर रही हूँ मैं pav bhaji मसाला एक से दो चम्मच तक। तो आपको यहाँ पर किचन किंग मसाला भी ऐड करना है। आप एक बार इसे यूज़ करके देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। हमने pav bhaji मसाला तो डाला ही है, बट जो किचन किंग मसाला होता है ना, उसे भी आप अगर इसमें ऐड करते हैं तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है सब्जी में। और जैसे ही हमारा मसाला थोड़ा सा भुन जाएगा, हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे चॉप किए हुए टमाटोज़ भी और हमें इन्हें अच्छी तरह से पका लेना है। तो देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है, ऑयल इसमें से रिलीज़ होने लगा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी मैश की हुई जो सब्जियां थी हमने बॉईल करके रखी थी उन्हें भी। तो अभी आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा थिक हो गई है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो गई है। तो यहाँ पर हम इसमें पानी ऐड कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। पर दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अब इस वक्त आप इसमें जब भी पानी ऐड करेंगे तो पानी गर्म होना चाहिए। गर्म पानी ऐड करने से इस वक्त हमारी सब्जी पे के टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आता है, क्योंकि अगर आप सब्ज़ी इस तरह से बना रहे हो और इस वक्त आप इसमें ठंडा पानी ऐड करेंगे तो सब्ज़ी का जो स्वाद होता है ना वो फ़र्क हो जाता है, उसमें आपको एक अलग सा टेस्ट आएगा पानी जैसा। अगर आप गर्म पानी डाल करके उससे ग्रेवी को सही कर रहे हैं तो आपकी सब्ज़ी का टेस्ट बिल्कुल भी डिफरेंट नहीं होगा। तो देखिए आप ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी ऐड कर लीजिए और एक अच्छी तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं अभी हमारी जो pav bhaji की भाजी हमने जो बना करके तैयार किया ना, इसका कलर कितना ज़्यादा प्यारा है, कितनी अच्छी लग रही है अभी इसे देखने में ये। और अगर आपको लगता है कि कुछ और चीज़ें सब्जियां हैं इसमें तो उन्हें आप लैडल से दबा करके तोड़ सकते हैं। अब साथ में मैंने इसमें ऐड कर दिया कसूरी मेथी और आधा चम्मच मैंने इसमें ऐड कर दिया है गरम मसाला। उसके साथ साथ ही मैं इसमें पनीर के कुछ पीसेस छोटे-छोटे कट करके ऐड कर रही हूँ और इसे हमें सबसे लास्ट में ही ऐड करना है। साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा नींबू का रस।
और अच्छा ज़्यादा सारा इसमें मैं ऐड कर रही हूँ धनिया, जो कि एक बहुत अच्छी खुशबू और बहुत अच्छा लुक देता है हमारी pav bhaji की भाजी को। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे और अगर आपको लगता है कि अभी भी ये थिक है तो आपको यहाँ पर गर्म पानी ही ऐड करके इसे थोड़ा सा लूज़ करना है इसकी ग्रेवी को। तो भाजी हमारी तैयार है, अब पाव तैयार कर लेते हैं। तो देखिए मैंने ये पाव ले लिए जो कि मार्केट में इजीली आपको मिल जाएँगे। इन्हें हमें ऐसे बीच में से कट कर लेना है। तो इन्हें आप लेते वक्त ध्यान रखिएगा कि आपको ये फ्रेश लेने हैं। आप इसका जो डेट है, मैन्युफैक्चरिंग डेट जो होती है, वो आप इसकी ज़रूर से चेक करके लें। तो इसे हमने ऐसे बीच में से कट कर लिया, बट बैक साइड से इसे कट नहीं करना है। बटर ले लिया है मैंने, थोड़ा सा इसको मेल्ट कर लिया और इसी में मैं इसी वक्त ऐड कर दूँगी हरा धनिया। तो थोड़ा हमारा काम इसमें आसान हो जाएगा। आप चाहें तो इसमें गार्लिक पाउडर जो मार्केट में मिलता है ना, वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं अगर आप गार्लिक वाला फ्लेवर देना चाहते हैं तो। तो मैंने इसे अच्छी तरह से अंदर की तरफ लगा दिया है ब्रेड पर और बाहर की तरफ भी मैं इसमें इसे लगा दूंगी और इस तरह से करके मैं सारे के सारे अपने पाव तैयार कर लूँगी। अब मैंने तवे को गर्म कर लिया है एंड उस पर भी मैंने बटर लगा दिया है अच्छी तरह से और एक एक करके हम अपने सारे पाव को इसमें सेक लेंगे। और पाव को सेकते वक्त आपको ध्यान रखना है, इन्हें आपको हर तरफ से सेकना है। लाइक अब मैंने सबसे पहले इसे नीचे की साइड से सेका है, फिर ऊपर से, हर जगह पर आपको बटर लगा लेना है एंड हर जगह से आपको इसे सेकना है। ऐसा करने से क्या होता है, ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करते। जैसे कई लोगों को अगर ये पाव जो होते हैं डाइजेशन में थोड़ा प्रॉब्लम करते हैं, तो अगर आप इसे अच्छी तरह से इसे सेक लेंगे ना हर तरफ से, तो ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेंगे। तो देखिए अंदर की तरफ से बाहर की तरफ से मैंने इसे सेक करके अच्छे से तैयार रेडी कर लिया है और एकदम से फ्रेश हैं, तो ये कितने सॉफ्ट सॉफ्ट से हैं। तो हमारे पाव भी अब बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में हमारी pav bhaji को। तो यहाँ पर मैंने वैसी ही प्लेट ले लिया है एंड उसमें मैंने भाजी निकाल ली है, पाव को सेट कर लिया है एंड साथ में थोड़ा सा और डेकोरेट कर लेंगे हम इससे। गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पर धनिया लिया है और साथ ही मैं इसमें थोड़े से पनीर के क्यूब्स जो कि मैंने छोटे-छोटे काट करके तैयार रखे थे उन्हें भी इसमें ऐड कर दूंगी। और बटर तो रखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये देखिए हमारी जो pav bhaji की प्लेट है बिल्कुल तैयार हो चुकी है, लग रही है ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो दोस्तों ये हमने कितनी आसानी से घर पर बनाकर तैयार कर ली, प्रॉपर हाइजीनिक है ये, आप इसे एक से ज़्यादा खाएंगे ही खाएंगे डेफिनेटली। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो please hit the like button and family and friends के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। मिलती हूँ मैं अपने अगले वीडियो में, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल। Bye bye and take care.